चलते चलते हँसते गाते यूँ कटे Safar Zindagi Ka, Safar Zindagi Ka.
नमस्कार, मैं सुषमा। मैं आज आपकी मुलाकात करवाने जा रही हूँ राजस्थानी गायिका rekha rao से। rekha जी नमस्कार।
नमस्कार।
rekha जी, आपके संगीत के सफ़र की शुरुआत कब और कैसे हुई?
मैं बताना चाहूँगी मेरा जन्म kota में हुआ है और 4 साल की उम्र से मैंने गाना शुरू किया है और मेरे इंटरेस्ट को देखते हुए मेरे फादर, जिनसे मैंने music सीखा है, श्री तेजकरण जी rao, kota से बेस्ड हैं और मेरे दादाजी दरबारी गायक थे, तो संगीत मुझे विरासत में मिला है। मैं बहुत लकी हूँ और मेरे फादर ने मुझे बचपन से गाना सिखाना शुरू किया था और मेरा भी इंटरेस्ट था कि मैं गाना गाऊँ और सीखूँ और इस तरह मेरे music की शुरुआत हुई है। मेरे फादर ने बहुत सारे गाने अ, एच एम वी में रिकॉर्ड किए थे, एच एम वी का कॉन्टेस्ट हुआ था, तो उनके गाने उस टाइम बहुत famous हुए थे। धीरे-धीरे काफ़ी सारे गाने उन्होंने रिकॉर्ड किए, तो बाद में आगे चलकर उनको एक फ़ीमेल singer की ज़रूरत पड़ी, तो उन्होंने फिर मुझे वहाँ से फिर मेरे गाने की शुरुआत हुई है फ़ोक से। तो सबसे पहले जो अ, मैंने जब गाना शुरू किया उनके साथ स्टेज पर, तो मैं फ़ोक गाती थी। तो क्लासिकल की ट्रेनिंग मेरी बचपन से नहीं हुई, सबसे पहले मैंने फ़ोक music से शुरुआत की है और धीरे-धीरे करके फिर वो सिलसिला आगे बढ़ा। मैं कार्यक्रमों में उनके साथ जाने लगी, काफ़ी शोज़ करती थी और इस तरह से मेरे गायकी की शुरुआत हुई है।
आपको इस क्षेत्र में आपकी फैमिली का कितना सपोर्ट मिला?
मैं बताना चाहूँगी कि मैं इस मामले में बहुत लकी रही हूँ क्योंकि अ, मुझे एक तो music विरासत में मिला है, मेरे फादर से मैंने music सीखा है और साथ ही मैंने जब पढ़ाई की तो उसमें भी मैंने सब्जेक्ट music लिया था, तो वो भी मुझे उसका बहुत फ़ायदा मिला है। और साथ ही जो आपने पूछा कि पेरेंट्स का सपोर्ट किस तरह आपको अ, आगे ले जाता है, तो
kota से मुंबई तक का सफ़र आपका कैसा रहा?
मेरे फादर ने मुझे बहुत सपोर्ट किया है, मेरी पूरी फैमिली ने, मम्मी भी मेरे को हमेशा मोटिवेट करती है आगे बढ़ने के लिए। तो मेरे फादर ने मुझे बाहर ले जाना शुरू किया शोज़ के लिए, साथ ही एक मेरा स्ट्रगल भी शुरू हुआ उनके साथ में। उन्होंने मुझे अ, बहुत लोगों से मिलवाया, गाने सुनवाए। उसमें मैं आपको बताना चाहूँगी, बॉम्बे हम लोग जाते थे, मैं काफ़ी छोटी थी। सबसे पहला जो मेरा गाना जो आया फ़िल्म जंगबाज में एज ए चाइल्ड आर्टिस्ट। तो वो 88 में रिकॉर्डिंग हुई थी और मेरे फादर ने रविंद्र जैन जी से मुलाकात की थी एक बार जब वो kota आए थे, तो उनसे मुलाकात की, उनसे अच्छी दोस्ती हो गई थी मेरे फादर की। और दादू श्री रविंद्र जैन, वो मेरे दूसरे गुरु मैं बोलती हूँ उनको, तो उनसे मुलाकात की, उनसे बहुत अच्छा संपर्क बनाया। और दादा ने हमको बोलते थे प्रोग्राम्स में भी आने के लिए, तो मैंने उनके साथ बहुत प्रोग्राम्स किए हैं, काफ़ी शोज़ किए हैं। उस मामले में मैं भी बहुत लकी हूँ कि पहला जो मेरी लाइफ का गाना था हिंदी फ़िल्म का जंगबाज का, जिसमें गोविंदा, मंदाकिनी, राजकुमार जी थे, तो उसमें एज ए चाइल्ड आर्टिस्ट मुझे दादू ने गवाया था, महेंद्र कपूर जी और हेमलता जी के साथ में।
rekha जी, संगीत के क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए आप व्यूवर्स को क्या मैसेज देना चाहेंगे?
आजकल के माहौल में जो music का जो दौर है, काफ़ी बदलाव हुआ है उसमें, तो बदलाव के साथ तो खैर हमको चलना चाहिए, लेकिन जो हमारी बेसिक हैं, जो हमारी जड़ें हैं, हमारा जो संगीत है, बहुत रिच है वो। तो मैं ये आपको संदेश देना चाहूँगी हमारे जो यूथ हैं कि आप आगे आना चाहते हैं, अभी आपके लिए खुला हुआ प्लेटफॉर्म है, यूट्यूब है, आप खुद को प्रमोट कर सकते हैं, क्योंकि हम लोगों ने बहुत स्ट्रगल किया है इस प्लेटफॉर्म तक आने के लिए और मेहनत भी की है। तो मैं आप सबसे यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि music सीखें, थोड़ी सी मेहनत करें, क्योंकि वो जो एक्सपीरियंस होता है वो आपको बहुत आगे ले जाता है। क्योंकि कोई भी गाना गाने आप जब जाते हो माइक के ऊपर रिकॉर्डिंग के लिए, कोई नई कॉम्पोजिशन होती है, तो उसको आप अपनी तरफ से बहुत खूबसूरत बना के आप पेश कर सकते हो। तो वो तभी पॉसिबल होगा जब आप ट्रेनिंग आपने कर रखी हो music की, कि आपको सुर की नॉलेज है, मुझे कौन से सुर से गाना स्टार्ट करना है और गाने का मूड क्या है। क्योंकि गाना एक आपने सीख लिया, गाना अलग बात है, लेकिन उस गाने में आप कितना अपना अच्छा फील डाल सकते हो, तो वो लोगों पे बहुत असर करता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आप सीखते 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 आपको ये चीज़ें आती हैं। तो मेरी वही रिक्वेस्ट है, क्योंकि रियलिटी शोज़ इतने आ रहे हैं, हमने भी किया रियलिटी शोज़, लेकिन जब हम कर रहे थे रियलिटी शो तो उसमें गज़ल भी होती थी, जॉनर्स होते थे अलग-अलग गाने के, तो उसमें कुछ सैड song भी होते थे जो हमने लोगों ने तैयार किए थे, कुछ सेंशुअस गाने भी होते थे। तो वो चीज़ें आपको धीरे-धीरे सीखने को मिलती हैं इस तरह से, क्योंकि आप कोई भी गाना हो, किसी भी मूड का हो, उसके लिए आपको मेंटली प्रिपेयर होना बहुत ज़रूरी है, तब आप उसको अच्छा पेश कर पाओगे। तो मैं यही चाहूँगी कि आप थोड़ा-सा मेहनत करें और फिर कुछ चीज़ आप प्रेजेंट करें, अच्छा गाना, तभी आपका लगेगा लोगों को, तब आपको लोग पसंद करेंगे।
rekha जी, balikavadhu में chhotisiumar जो गीत आपने गाया है, हमारी आपसे गुजारिश है कि आप दर्शकों को वो गीत जरूर सुनाएं।
हाँ सुषमा जी, मैं थोड़ा सा आपको सुनाती हूँ। छोटी सी उम्र पर नाई हो बाबोसा कियो थारो काई मैं कसूर। हो तेरा देना तुम्हासु लाड लड़ा, अब क्यों करो सामाने हिवड़े सुदूर। chhotisiumar पर नहीं हो बाबोसा कियो थारो काई मैं कसूर। हो तेरा देना तुम्हासु लाड लड़ा, अब क्यों करो सामाने हिवड़े सुदूर। आ, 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 हो।
rekha जी, बहुत बढ़िया। आपने ये गीत सुनाकर सभी को अपने मैके की याद दिला दी और इतना भावुक कर दिया कि वो अपने बाबुल को याद करे बिना नहीं रह पाएंगी। बहुत बहुत धन्यवाद rekha जी, आप हमारे स्टूडियो में आए, आपका तहे दिल से शुक्रिया।